तो भाई लोग काफ़ी टाइम से ना मेरे पास कमेंट्स आ रहे थे कि भाई हमारी सेंसिटिविटी ख़राब है, उसकी वजह से हमारे स्प्रेज अच्छे नहीं जा रहे हैं। तो इसलिए मैंने सेंसिटिविटी के ऊपर वीडियो बनाई थी और भाई काफ़ी सारे बंदों के पॉजिटिव कमेंट्स आए थे कि भाई आपकी सेंसिटिविटी बहुत अच्छे से वर्क कर रही है। पर वहीं पे कुछ बंदे ऐसे भी थे जो बोल रहे थे कि भाई आपकी सेंसिटिविटी तो काम ही नहीं कर रही है। तो भाई देखो, जितनी इंपॉर्टेंट सेंसिटिविटी होती है ना, उतनी ही इंपॉर्टेंट टेक्निक और ट्रेनिंग होती है। अगर आप लोगों की टेक्निक सही है ना तो आप किसी भी सेंसिटिविटी पे ट्रेनिंग करके भाई Zero Recoil स्प्रेज मार सकते हो। और अगर आपके पास टेक्निक नहीं है तो भले ही आपको जोनाथन की सेंसिटिविटी मिल जाए या फिर स्काउट या फिर किसी भी बड़े ई स्पोर्ट प्लेयर की सेंसिटिविटी मिल जाए, आप अच्छा नहीं खेल पाओगे और ना ही आपके स्प्रेज अच्छे जाएंगे। तो भाई आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को प्रॉपर टेक्निक बताने वाला हूँ जिससे कि आप लोग Zero Recoil स्प्रेज मास्टर कर सकते हो, क्लोज रेंज में भी और लॉन्ग रेंज में भी। और मैं आप लोगों को ये भी बताने वाला हूँ कि आपको प्रैक्टिस किस तरीके से करनी है। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट के। तो भाई अगर तुम लोगों को Zero Recoil स्प्रेज मारने हैं ना तो सबसे पहले तो तुम्हें RECOIL का पैटर्न समझना पड़ेगा। अब गाइज इस RECOIL पैटर्न में ना आप लोग कुछ चीज़ें नोटिस करोगे। पहली चीज़ आप लोग देखोगे कि इसमें वर्टिकल RECOIL है और वर्टिकल RECOIL को बहुत ही इजीली कंट्रोल किया जा सकता है। अगर आप लोग जायरो प्लेयर हो तो वर्टिकल RECOIL कंट्रोल करने के लिए आपको बस अपने फ़ोन को नीचे की तरफ को ड्रैग करना है, और अगर आप लोग नॉन जायरो प्लेयर हो तो आपको अपने थंब से अपनी स्क्रीन को नीचे की तरफ को ड्रैग करना है। और गाइस सेकंड चीज़ जो आप लोग नोटिस करोगे वो है हॉरिजॉन्टल RECOIL. और गाइस जो ये हॉरिजॉन्टल RECOIL होता है ना, इसको कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है क्योंकि आपको नहीं पता होता कि आपका स्प्रे कब लेफ्ट या राइट चले जाएगा। और इवन भाई कॉम्पिटिटिव प्लेयर्स को भी ना बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है हॉरिजॉन्टल RECOIL को कंट्रोल करने में। अब तुम लोगों को लग रहा होगा कि यार फिर तो बहुत ज़्यादा मुश्किल है Zero Recoil स्प्रेज मारना, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अभी गाइस अगर आप लोग यहाँ पे RECOIL के पैटर्न पे ध्यान से देखो तो भाई जो आपकी स्टार्टिंग की पाँच से सात बुलेट है ना भाई, यहाँ पे बिल्कुल भी हॉरिजॉन्टल RECOIL नहीं है, यहाँ पे सिंपल वर्टिकल RECOIL है। और जैसे कि मैंने आप लोगों को वीडियो को स्टार्टिंग में बताया था, वर्टिकल RECOIL को आप अपने थंब से या फिर अपने जायरो से बहुत ही इजीली कंट्रोल कर सकते हो। मतलब कि तुम्हारी स्टार्टिंग की भाई पाँच से सात बुलेट्स तो बिल्कुल लेजर जाने वाली है, और अगर तुम इन पाँच से सात बुलेट्स में ही एनिमी को नॉकआउट कर देते हो तो तुम्हें हॉरिजॉन्टल RECOIL को कंट्रोल करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। अब गाइस तुम लोगों को लग रहा होगा कि भाई स्टार्टिंग की पाँच से सात बुलेट में कैसे नॉक करेंगे एनिमी को, हमसे तो भाई चालीस बुलेट में नहीं होता। तो भाई देखो उस चीज़ की चिंता तुम लोग मत करो, मैं भी तुम्हें वीडियो में आगे ना ट्रेनिंग ड्रिल्स दिखाने वाला हूँ, जिन्हें कि अगर तुम लोग एक हफ्ता भी प्रैक्टिस कर लोगे ना तो भाई तुम्हारे स्प्रेज एकदम लेजर हो जाएंगे। पर गाइस अभी ट्रेनिंग ड्रिल्स दिखाने से पहले ना मैं तुम लोगों को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिक बता देता हूँ जो कि तुम लोगों को मिड रेंज और लॉन्ग रेंज में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है। सो गाइस जब भी हम लोग फायर करते हैं ना तो हमारी फर्स्ट बुलेट के बाद सेकंड बुलेट बहुत ज़्यादा जंप कर जाती है, मतलब कि हमारा जो सेकंड बुलेट पे RECOIL आता है ना वो बहुत ज़्यादा आता है। अभी गाइस आप लोग बैकग्राउंड में देख सकते हो, जब भी मैं फायर कर रहा हूँ तो मेरी फर्स्ट बुलेट के बाद मेरी सेकंड बुलेट पूरी ऊपर को जंप हो जा रही है।
अब गाइस होता क्या है कि जब हम लोग लॉन्ग रेंज फाइट ले रहे होते हैं ना, तो भाई वहाँ पे जब हम एनिमी के ऊपर एम रखते हैं तो भाई हमारी फर्स्ट बुलेट तो एनिमी को लग जाती है फायरिंग स्टार्ट करने के बाद, पर भाई सेकंड बुलेट और उसके बाद की सारी बुलेट ना भाई एनिमी के ऊपर से जंप कर जाती हैं। और भाई यहाँ पे तो तुम लोगों को छोटा मोटा डिफरेंस लग रहा होगा, पर भाई जब हम लोग मिड रेंज या फिर लॉन्ग रेंज फाइट लेते हैं ना, तो उस टाइम पे छोटा सा बुलेट जंप भी बहुत ज़्यादा डिफरेंस क्रिएट कर देता है। सो गाइस इसीलिए जब भी आप मिड रेंज या फिर लॉन्ग रेंज फाइट ले रहे होते हो ना, तो आप ट्राई किया करो कि एनिमी के हेड से थोड़ा सा नीचे आप अपना एम रखो। और भाई अभी आप लोग बैकग्राउंड में देख भी सकते हो, मैं यहाँ पे टारगेट की ना चेस्ट पे एम रख रहा हूँ और उसकी वजह से क्या हो रहा है, पहली बुलेट तो भाई मेरी चेस्ट पे लग रही है, पर बाकी की सारी बुलेट्स ना भाई मेरे टारगेट के हेड पे लग रही है। और गाइस आप लोग यही चीज़ ना अपनी क्लासिक्स में भी कर सकते हो। अगर एनिमी आपसे मिड रेंज में होता है ना, तो भाई आप लोग क्या किया करो, चेस्ट पे एम रखा करो, जिससे कि पहली बुलेट आपकी एनिमी की चेस्ट पे जाएगी, बाकी की सारी बुलेट्स आपकी एनिमी के हेड पे लगेंगी। और भाई अगर एनिमी ना बहुत ज़्यादा दूर है तुमसे, तब तो तुम्हें भाई एनिमी के पैरों पे एम करके गोली मारनी है, ताकि भाई एक गोली एनिमी के पैरों पे लगे, बाकी की सारी ना बुलेट जंप होके भाई एनिमी के हेड पे लगे। और भाई अगर तुम लोग ऐसा नहीं करते हो और भाई एनिमी के हेड पे एम करते हो ना लॉन्ग रेंज में, तब भाई तुम्हारी एक गोली तो एनिमी के हेड पे लग जाएगी, पर बाकी की तुम्हारी सारी बुलेट्स ना एनिमी के सिर के ऊपर से जाएंगी और मिस हो जाएंगी। तो चलो भाई अब मैं तुम लोगों को ट्रेनिंग ड्रिल्स बता देता हूँ जो जो तुम्हें प्रैक्टिस करनी है। और भाई तुम लोग ये ड्रिल्स ना एक हफ्ता प्रैक्टिस कर लेना, तुम्हारा स्प्रे ना भाई एकदम नेक्स्ट लेवल हो जाएगा। तो भाई सबसे पहले तुम्हें इस जगह पे आना है और भाई यहाँ पे आने के बाद ना तुम्हें ट्वेंटी, फोर्टी और सिक्सटी मीटर के टारगेट ऑन कर देने हैं और मूवमेंट स्पीड जीरो करके तुम्हें स्टार्ट कर देना है। और भाई तुम्हें अपनी गन की सारी अटैचमेंट्स को हटा देना है, बस तुम्हें बस रेड डॉट रखना है और एक एक्सटेंड मैग रखना है। और भाई यहाँ पे ना तुम्हें सिर्फ पांच बुलेट्स का बर्स्ट मारना है और भाई तुम्हें सिर्फ हेड पे फोकस करना है कि तुम्हारे हेड शॉट्स लग रहे हैं। और भाई अगर तुम्हारा टारगेट डाउन नहीं हो रहा है पांच बुलेट में, इसका मतलब ये नहीं है कि तुम भाई पूरा स्प्रे कंटिन्यू कर दो, बस पांच बुलेट मारना, फिर उसके बाद तुम दूसरे टारगेट पे एम शिफ्ट कर देना, फिर पांच बुलेट मारना, फिर दोबारा दूसरे टारगेट पे एम शिफ्ट कर देना। और भाई ये वाली ड्रिल तुम्हें मैक्सिमम पांच मिनट प्रैक्टिस करनी है, उससे ज़्यादा तुम्हें प्रैक्टिस नहीं करनी है। और भाई इसके बाद तुम लोगों को 90, 120 और 150 मीटर वाले टारगेट्स को ऑन करके मूवमेंट स्पीड जीरो करके तुम लोगों को स्टार्ट कर देना है। और कि यहाँ पे ना तुम लोगों को रेड डॉट के साथ प्रैक्टिस नहीं करनी है, तुम लोगों को यहाँ पे बड़े स्कोप्स के साथ प्रैक्टिस करनी है। और कि जो मैंने आप लोगों को बताया था ना बुलेट जंप, उस चीज़ का आप लोगों को ध्यान रखना है। आप लोगों को ना भाई थोड़ा टारगेट्स के नीचे एम रख के फायर करना है, उससे ना आप लोगों को आइडिया आ जाएगा कि भाई कितनी दूरी पे कितना ज़्यादा बुलेट जंप होता है, कितना आप लोगों को नीचे रखना है अपना एम। और गाइस एक और चीज़ का ध्यान रखना कि भाई यहाँ पे ना आपको सिर्फ बर्स्ट मारना है, पाँच से सात बुलेट्स का बर्स्ट होना चाहिए मैक्सिमम। और भाई यहाँ पे आपको कंटिन्यूस स्प्रे नहीं देना है, क्योंकि यहाँ पे ना भाई आप वर्टिकल जो RECOIL होता है ना उसकी प्रैक्टिस कर रहे हो, हॉरिजॉन्टल RECOIL की प्रैक्टिस आप अगली ड्रिल में करने वाले हो। और गाइस एक और इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आप लोग बैठ के स्प्रे मारते हो ना तो भाई यहाँ पे आपका बुलेट जंप बहुत कम हो जाता है और भाई आपके RECOIL भी बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। तो भाई अगर आप लोगों के पास टाइम होता है ना तो भाई आप लोग पहले बैठ जाया करो और उसके बाद स्प्रे मारा करो। और भाई अगर आप लोग लेट जाते हो तब तो आपका RECOIL और भी ज़्यादा कम हो जाता है। सो गाइस थर्ड ड्रिल में आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को फिर से 90, 120 और 150 मीटर के टारगेट ऑन करना है और मूवमेंट स्पीड जीरो कर देनी है। और भाई इस बार ना आप लोगों को कंटिन्यूस स्प्रे मारना है, तब तक मारना है जब तक भाई सामने वाला टारगेट गिर ना जाए। और भाई इस वाली ड्रिल से ना हमारी वर्टिकल RECOIL के साथ साथ हमारी हॉरिजॉन्टल RECOIL की भी प्रैक्टिस हो जाती है।
क्योंकि भाई कई बार क्या होता है ना, हम लोग पाँच सात बुलेट का बर्स्ट तो मार देते हैं पर भाई एनिमी उसमें नॉक नहीं होता और उस टाइम पे ना भाई हम लोगों को कंटिन्यूस स्प्रे मारना होता है। और भाई अगर हमारी हॉरिजॉन्टल recoil की बिल्कुल भी प्रैक्टिस नहीं होती तो भाई हमारा स्प्रे ना भाई वहाँ पे लेफ्ट राइट हो जाता है और भाई हम एनिमी को नॉक नहीं कर पाते। और भाई ये ड्रिल ना आपको सभी स्कोप्स के साथ प्रैक्टिस करनी है। और भाई आप लोगों को ना मैक्सिमम एक ड्रिल को पाँच मिनट ही प्रैक्टिस करनी है, उससे ज़्यादा प्रैक्टिस आप लोगों को नहीं करनी है। मतलब आप लोगों को दिन में दस से पंद्रह मिनट प्रैक्टिस करनी है अपने स्प्रे की, उससे ज़्यादा मत करना, क्योंकि भाई एक दिन में आप लोगों का स्प्रे इंप्रूव नहीं होने वाला है, आप लोगों को मिनिमम एक हफ्ता लगने वाला है। और हाँ भाई एक हफ्ते बाद ना वापस आके मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आप लोगों के गेम में कितना इंप्रूवमेंट आया है। तो भाई अगर आप लोगों को इस वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला हो ना तो वीडियो को लाइक करना और शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। और भाई अगर तुम लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो भाई सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि भाई तुम लोगों के लिए तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, पर भाई मुझे बहुत मोटिवेशन मिलती है तुम्हारी सब्सक्राइब से। तो भाई जल्दी से सब्सक्राइब कर दो और भाई अभी तुम लोग मेरा बॉट गेम प्ले एंजॉय कर सकते हो।